आज की रेसिपी है अंजीर का पाक। अक्सर सभी लोग ठंडे में गोंद का पाक बनाता है, खजूर पाक बनाता है। खजूर पाक भी बनाया है मैंने शॉर्ट वीडियो में, आप वहाँ से भी जाके देख सकते हैं। तो मैंने ये खज अंजीर का पाक बनाया है। तो ये मैंने 10-12 अंजीर लिए इस तरीके से कट करके एक मिक्सी जार में इसे अच्छा सा पीस लेते हैं। तो ये देखिए, ये अंजीर पाक बच्चों बड़ों सबको दे सकते, बहुत ही फायदे।
इस
तरीके से मैंने अंजीर को अच्छे से पीस लिया है। ये पाक आप बच्चे बड़ों घर में सभी को दे सकते हैं, बहुत ही फायदेमंद है। तो इस तरीके से पैन में मैंने एक चम्मच घी डाला है और जो मैंने अंजीर को पीसा था इसमें आप धीमी आंच पे इसे अच्छे से चलाना है 10 से 15 मिनट तक, ताकि ये अच्छे से चिकना हो जाए और ये अच्छे से भुन जाए अंजीर। तो ये देख, देख सकते हैं ये आप इस तरीके से मैंने भून लिया है और ये बिल्कुल चिकना हो गया है। आप इसे एक प्लेट में निकाल के फिर से एक चम्मच मैंने घी डाला है। अब इसमें कटे हुए वन थर्ड कप काजू, वन थर्ड कप कटे हुए बादाम, वन थर्ड कप इसमें पिस्ता, वन थर्ड कप किशमिश और इसे अच्छे से इस तरीके से कंटिन्यू चलाते जाना है। और इसमें मैंने एक चम्मच खसखस डाला है, इसे पॉपी सीड भी कहते हैं और पोस्ता भी कहते हैं। तो इसे धीमी आंच पे इस तरीके से मैंने सारे ड्राई फ्रूट्स को भून लिया। अब इसमें सारा अंजीर इसको मिलाकर अच्छे से सेक लेते हैं। और तो ये देखिए इस तरीके से मैंने सारे अंजीर को मिला लिया और इस तरीके से इस तरीके से लकड़ी पे चॉपर बोर्ड पे इस तरीके से मैंने निकाल लिया और एक रोल की तरह आपको इससे तैयार कर लेना है। और ऊपर से थोड़ा सा कटे हुए पिस्ता और बादाम इस तरीके से आप लगाइए और बटर पेपर पे आप इसे इस तरीके से फोल्ड कर दीजिए। तो ये देखिए, और एक से डेढ़ घंटा तक इसे सेट होने के लिए छोड़ दीजिए। एक से डेढ़ घंटे बाद आप इसे देखेंगे तो बहुत ही अच्छे से ये कट जाएगा। तो देखिए एक से डेढ़ घंटे के बाद इसे दिखाती हूँ मैं। तो एक डेढ़ एक से डेढ़ घंटे के बाद तो पहले इसे अच्छे से इस तरीके से फोल्ड कर लेते हैं। तो ये देखिए अब एक से डेढ़ घंटे हो गया है और ये अच्छे से सेट हो गया है। आप इसे चाकू के आकार का इसे अच्छे से कट कर लीजिए, गोल आकार इस तरीके से आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। रोज़ सुबह बच्चों को भी कट करके दे सकते हैं, बड़ों को भी। बहुत ही फ़ायदेमंद ये रेसिपी है, सबको बहुत ही पसंद आएगी। तो ये देखिए आपका अंजीर का पाक बनके तैयार हो गया है। खाने में बहुत ही टेस्टी है। आप इसमें इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं, मैंने इलायची पाउडर को स्किप कर दिया है। तो देख सकते हैं ना, तो ये रेसिपी आप सभी ज़रूर से ज़रूर ट्राई।